तो दोस्तो आज 3 जन्वरी 2024 बजार में आज फिर से करेक्शन देखने को मिला जहां पे निफ्टी 50 क्लोजिंग दिया 21,517 पॉइंट पे करीब 0.69 परसंट गिरावट के साथ कल दोस्तो बहुत important इसलिए भी होने जा रहा है एक तो कल Thursday है मतब निफ्टी 50 की weekly expiry साथ में निफ्टी 50 में आज गिरावट जरूर हुआ पर आज निफ्टी 50 21,500 के नीचे नहीं पहुचा उसकी उपरी support मिल गया पर कल अगर sudden इस level break हो जाता है तो काफी नीचे तक जाने का possible बेल चांस है तो जानेंगे इस वीडियो में कल क्या होगा ultimately साथ में share markets से लेटेट बहुत सरा important updates, global market का हाल चाल, FISDS का data और most important part कल market prediction तो request करूंगा सबको please वीडियो को बिन स्किप की पूरान तक जरूर देखना तो चले सबसे वहले हम बात कर लेते हैं market analyst द्वारा क्या mention कि कि कल expiry की दिन बजार किस तरह move कर सकता है तो इस topic को cover किया HDFC securities की तरफ से एक analyst ने इनके according आज nifty 50 जहां पे closing दिया इस particular level पे दोस्तों कल बहुत ही important होने जा रहा है जैसी कि यहां पे भी mention किया जैसी कि मैं आपको कुछ time पहले का कि 21,500 अगर break कर लिया उस case में सीधा सीधा उपर की तरफ resistance भी mention किया 21,670 पॉइंट पे यानि अगर देखा जाए analyst द्वारा थोड़ा बहुत bearish hint यहां पे दिया है बाकी दोस्तों आपको क्या लगते कि कल expiry की दिन बजार किस तरह move कर सकता है प्लीज मुझे comment box से comment करके बताईए तो सबसे वहले वाला जो मैं आपक more strength if nifty decisively break 21,500 तो पहले वाला analyst के तरह दूसरे analyst भी same to same statement यहां पे दोर आया कि अगर यहां पे यह जो 21,500 का लेवल है यह अगर ब्रेक हो गया और भी जादा मार्केट जो है नीची की तरब पहुंच सकता है तो नीची की तरब यहां पे इनके तरब से support level mention किया 21,400 और उसक next important update दोस्तों इंडिया की manufacturing PMI fall फिर से 18 महीने यानि देर साल की lowest position पहुंच चुका है last time हमने देखा था जैसे कि आप देख सकते यहां पे screen के अपर आपकी यह देखिए November का जो PMI था 56 October का था 55.5 और इस बार December का जो PMI data आउट हुआ है आज की rate पे 54.9 के आसपास यानि अग तो next important update हमारे एक मिनिस्टर प्यूश गोईल साब की तरफ से कुछ ऐसा statement दिया कि इंडिया टू बिकम 4 trillion dollar economy before 2024 election काफी बढ़िया अब देखिए आज की rate में इंडिया economy जो है almost 4 trillion dollar के आसपास पहुँच चुका है तो I think next almost 3-4 माहीने बाकी है में भी election से पहले आराम से यहां होने का चांस है next important update दोस्तों बहुत ही मैं बोलूंगा यहां पर shocking बात है फिर से इरान के अंदर 217 explosion हुआ बड़े-बड़े bomb blast हुआ और जिसके चलते टोटाल 103 लोग का दोस्तों डेथ हो चुका है अब देखिए कौन सी देश जिमेदार है क्या कौन सी terrorist organization पर इसके साथ connected ह यह इसके उपर अभी कारवार चल रहा है बड़ इसकी कारण बहुत सारे फिर से global issues create होड़ा है जैसे मैं आपको आगे दिखाऊंगा क्यूंकि आपको अच्छे से मालूम है इरान हो गया इराक हो गया यह सारे basically oil producer countries है oil exporter countries है और यहां पर अगर कुछ भी हुआ obviously impact आपको सीधा सीधा oils के अंदर देखने को मिलेगा और oils में अगर कुछ भी हुआ आपको अच्छे से मालूम होगा कि पूरा कपूरा इधर से उधर हो जाए हो सकता है ठीक है oils में अगर कुछ भी हुआ तो कहिने के इसके impact आपको बुरी तारा oils में देखने को भी मिल गया मैं आपको दिखाता हूं आगे देखते हैं बट फिलाल ये न्यूस काफी शौकिंग है कि जहां पे एक तरफ इस्राइल इसके आसपास ही है वहां पे एक तो अभी आज की डेट में जंग चल रहा है उसके उपर इरान की उपर भी टोटल एक साथ एक्सपोशन हुआ बंब सी मेनट्स ऐसा क्यों मेंशन किया यहां पर बेसिकली आनलीस दोरा कुछ ऐसा स्टेट में दिया कि अभी तो यह आउटकम नहीं निकला ठीक है वर्ल स्टीट स्ट्रेजिस्ट एक्सप्रेस कॉशन नथिंग डैट डेस्पाइट मार्केट ऑप्टिमिसम इन इंडिकेट रे इसको नजर में रखते हुए में इस बार कट नहीं होगा और यह जो आउटकम है दोस्तों यूएस मार्केट की टाइम के अकोडिंग दो बज़े कासपर आउट होगा और इंडियन स्टैंडर्ड टाइम के अकोडिंग रात सारे बारा बज़े पर आउट होगा ठीक है तो देखे इसका प्रेट में आपको देए दूंगा फिलाल आप यह देख लिजे कि अभी फिलाल डॉजोंस में क्या हल चल जा तो देखे लोजोंस सूरा दी वह तो एकदम से नेगेटिब में अभी देखे युएस मार्केट में समय बारा बचके चार मीट तो लगबग देख आपको बोल रहा था कि इरान में अगर कुछ भी हुआ ना सीधा सीधा ओएल में आपको बहुत जादा तेजी यह देखिए कुछ टैम पहले क्या अपडेट है यहां पे चल रहा था एकदम से स्पाइक देखने को मिला यह देखिए कह से कहां पहुँच गया ऑल्मॉस्ट इंडियां मार्केट की दो बड़े कंपणियेंट में भी रहावर्ट फाए जाहिए वीप्रो की बात करें इसकी बात करें अभी देestsने भी वी प्रुद सब्हेंट में भी इंफोसिस चीर हुल्र के लिए बहुत ऑच्या एप बेट है जी इन आart है भांकिक एक परसन की तेजी की बात कर यह भी कोई बहुत जाद उपर नहीं है अच्छ निफ्टी जहां पे ग्लोजिंग दिए उसका आसपास में है क्योंकि आपको तो मालूम होगा कि गिपनिप्टी हमेशा लगबग वही स्वाधर सब्सक्राइब करता है ठीक है तो निफ्टी जहा को लाइक करना साथ में चैनल को भी सब्सक्राइब करके जरूर रखना इस टैप की इंफॉर्मेटी वीडियो हर्लोज पाने के लिए तो दोस्तों कल जैसे के हमने देखा था एफस द्वारा कुछ हद तक पर्चेस देखने को मिला था बट आज की रिट में कंप्लिटल करें बागी बात करें इसराइल और नियूज निकल के आए कि हमास के एक बहुत इंपॉर्टन लीडर्स का डेट हुआ है इस्राइल दौर और उसके साथ इसको लेकि अभी थोड़ा बहुत तो फिर से परिशानी करवा हट बढ़ चुका यह 35 की बात करई इस्राइली परन को लेकर चलता है वहाँ पर यहां मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट मार्केट प्रेडिक्शन वाला पार्ट कवर करेंगे उपेंड कर लिया निफ्टी 50 की लास्ट तीन मैंने की चार परन तो देखें निफ्टी 50 में थोड़ा बहुत विक्टनेस देखनी को मिला लगा तेजी के बाद इसके साथ आरे से इंडेक्स जो की बीच में 80 क्रोस कर गया था आज गिरावट के साथ साथ फिर से 65.83 का आसपास पास पहुंच चुका है वह ऐसे में देखें लास्ट दो तीन दिन से थोड़ा बहुत कमशोर था तो देखें इंपोर्टेंट जो अभी इम चांस है थोड़ा सा ग्याप भी हो सकता है ऐसा मुझे लगता है क्योंकि एकदम से क्योंकि लास्ट दो दिन में गिरावट हुआ है तो आई थिंग यहां पर देखें कल ओपें दो लेवल पर हो सकता है एक 21580 के राउंट यह एक लेवल हो सकता है दूसरा हो सकते है 21500 सपो नमबर काफी क्रूशल रहेगा अगर नीचे की लेवल पर हुआ उसकेस में थोड़ा बहुत नीचे आएगा उसकेस में अगर 500 का लेवल ब्रेक हो गया तो काफी नीचे तक जाने का चांस है तो देखें कुछ आसपास पहुंचने का पूरा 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 पॉसिबल चांस है 2400 के आसपास आप पुछो कि क्यूंकि इसके पहले भी आपने देखा था जब गिरावट हुआ था 400 से लेके 2500 इसी लेवल का आसपास आप देखें तो काफी पर सपोर्ट मिला था उसके बाद ही बाउंस बैक अल्टिमेटरी देखनी को मिला था तो यह कुछ सपोर्ट डेवल में आपको बता दिया अब बात करेंगे बैंक निफ्टी का रोल कल काफी क्रूशल रहेगा क्योंकि बैंक निफ्टी देखें आज एक सपैरी की दिन गिरा नहीं अच्छी बात है शुरू में गिरा था बट एंड की समय रिकवर्ट दे दिया था और उसके साथ जो इंपॉर्टिन इंडिकरर्स इसके जो 20 टेस की यह में उसके उपर ही क्लोजिंग दिया कल अगर फर थोड़ा नज़र रखना मार्केट जिस तरफ रहेगा पॉसिबल चांस यही है कि बजार इंड की समय उसी लेवल का आसपासी क्लोजिंग देने का चांस जैसे कि मैं आपको कल भी का था ठीक है उसके साथ-साथ आज रात में जो आउटकम निकलेगा उसको पर भी थोड़ा